गाइस अब हम अपने तीसरे सब टॉपिक से शुरू करेंगे जिसका नाम है क्रेब साइकल पार्ट टू अब तक हमने क्रेब साइकल के चार स्टेप्स पड़े और अंत में हमारे पास सक्सिनल को इंजाइम A अप्टेन हो गया था तो step 5 में substrate level phosphorylation होती है इसमें यह होता है कि सक्सिनल को इंजाइम A convert होता है सक्सिनेट में या फिर सक्सिनिक एसिड में तो guys substrate level phosphorylation में यह होता है कि एक substrate directly अपना phosphate ADP को दे देता है और उस से बनता है फिर ATP इस process को हم substrate level phosphorylation कहते हैं और इस step को catalyze करता है succinate thiokinase, अगले step में यानि step 6 में oxidation होती है और succinate convert होता है fumarate में, इस step को catalyze करता है succinate dehydrogenase, इस step में भी FAD+, जो कि एक को enzyme है, वो reduce होके बनाता है FADH2, और याद रखने वाली बात यह है guys, कि यहाँ पे कोई CO2 release नहीं होती, क्योंकि अब हमें carbon का loss prevent करना ह तो guys, अगले step में, यानि hydration में fumarate convert होता है malic acid में, इस step में fumaric acid की carbon-carbon bonds की hydration होती है, जिस वज़ा से malate बनता है, और hydration step को catalyze करने वाले enzyme का नाम है fumarase, hydration के बाद, दुबारा से हम oxidation देखते हैं, oxidation में malic acid convert होता है oxaloacetate में, और ये oxaloacetate ही हमें rebuild करना था succinyl को enzyme से, तो जैसा कि step 6 की oxidation में हमने देखा था, इस में भी NAD plus reduce होके NADH का एक molecule बना लेगा, और इस step को catalyze करने वाले enzyme को हम कहते हैं malate dehydrogenase, तो guys हमारे पास फिर से एक oxaloacetate का molecule obtain हो गया है, जो की हमारा TCA cycle का दूसरा goal था, अब ये oxaloacetate दुबारा किसी acetyl COA के साथ मिलके TCA cycle को start कर सकता है, TCA cycle को हम इस equation से summarize कर सकते हैं, जो की हमारा TCA cycle का दूसरा goal था, अब ये oxalo acetate दुबारा किसी acetile COA के साथ मिलके TCA cycle को start कर सकता है TCA cycle को हम इस equation से summarize कर सकते हैं तो इस equation से हमें ये समझ आता है कि TCA cycle में कहां कहां कितनी energy बनी है कुछ energy तो direct ATP की form में बनी है जैसा कि आप यहां देख सकते हैं और कुछ energy reduced coenzyme की form में बनी है जैसे NADH और FADH2 NADH और FADH वो coenzymes हैं जो electrons को accept करके reduced हो जाते हैं और अंत में जब oxidative phosphorylation होती है तब ये अपनी energy को hardness करवाके उसमें से ATP synthesize करवाते हैं NADH होता है nicotinamide adenine dinucleotide FADH होता है flavin adenine dinucleotide और ATP जैसा कि हम सब को पता है होता है adenosine triphosphate तो guys आप सब ये सोच रहे होंगे कि हम aerobic respiration पढ़ रहे हैं और अभी तक कहीं भी हमने oxygen का जिक्र नहीं किया है ये oxygen कहां introduce होती है इसका क्या use होता है और अंत में उस oxygen से क्या result मिलता है वो सब हम अगले topic में जानेंगे